MG motor India ने पुष्टि की है कि वो साल 2023 की दूसरी तिमाही यानी अप्रैल जून में एक किफ़ायती mass market electric car launch करेगी। इस मॉडल का नाम एमजी सिटी एव हो सकता है। भारतीय बाजार में इसकी कीमत 11 लाख रुपए से 15 लाख रुपए के बीच होने की उम्मीद है। यदि इस कीमत पर इसे लॉन्च किया गया तो नई एमजी Electric Car मौजूदा टाटा ईवी को टक्कर देगी, जिसमें टियागो ईवी, टिगोर ईवी और नेक्सन ईवी शामिल हैं। टाटा की इन सभी इलेक्ट्रिक कारों की कीमत इस समय आठ दशमलव चार नौ लाख रुपए से सत्रह दशमलव पाँच शून्य लाख रुपए एक्स शोरूम के बीच है। एमजी मोटर India के प्रेसिडेंट और मैनेजिंग डायरेक्टर राजीव चाबा ने खुलासा किया है कि कंपनी अपने मास मार्केट ईवी के लिए बैटरियों को स्थानीय वेंडर से लेगी ताकि कॉम्पिटिटिव प्राइसिंग हासिल की जा सके। नई एमजी Electric Car मौजूदा टाटा ईवी को टक्कर देगी, जिसमें टियागो ईवी, टिगोर ईवी और नेक्सन ईवी शामिल हैं। टाटा की इन सभी इलेक्ट्रिक कारों की कीमत इस समय आठ दशमलव चार नौ लाख रुपए से सत्रह दशमलव पाँच शून्य लाख रुपए एक्स शोरूम के बीच है। ऑटोमेकर का लक्ष्य M G Z S F का उत्पादन तीन सौ माइनस तीन सौ पचास यूनिट से बढ़ाकर 500 यूनिट हर महीने करना है। ये जनवरी 2023 तक एमजी हेक्टर का उत्पादन 2000 यूनिट से बढ़ाकर 4000 यूनिट्स तक मासिक आधार पर करेगी। इस कैलेंडर वर्ष के आखिर तक एमजी मोटर India पचपन हजार छप्पन हजार यूनिट्स की बिक्री दर्ज करेगी। इसका लक्ष्य 2023 में अपनी बिक्री को दो गुना बढ़ाने का है।